दोस्तों, हम आज आपको रिमोट ठीक करना सिखाते हैं। सेटअप बॉक्स का हो या किसी भी टीवी का, एसी का, कोई भी रिमोट हो, आप उसे पाँच मिनट में ठीक कर सकते हैं और कोई पैसा नहीं लगेगा आपका, ऐसे ही आपका रिमोट ठीक हो जाएगा। अब हम रिमोट खोलना बताते हैं आपको, रिमोट कैसे खोलते हैं ये। और चलो शुरुआत करते हैं। ये सेल निकाल दिया है और सेल निकालने के बाद ये घर में तो एक पेंचकस होगा ही ये वाला, तो इसको यहाँ से इसका लॉक खोलते हैं, इसको अनलॉक करते हैं। ये अनलॉक हो गया है, ये खुल गया है इसका। और इधर से भी ऐसे ही खोल लेते हैं। ये आपका रिमोट खुल गया है। तो दोस्तों, ये रिमोट खुल गया है, देखो कितनी डस्ट है। तो सबसे पहले हम इसकी ये ये वाली डस्ट साफ कर देते हैं और देख लेते हैं कि कोई चीज़ खराब तो नहीं है, कार्बन तो नहीं आ रहा है। ऐसे ही हमारी की कीपैड है, कीपैड को भी हम पेट्रोल से या हल्के से पानी से, सर्फ से, किसी से साफ कर सकते हैं। और इसके बाद फिर देखते हैं इसमें आगे क्या कमी है। ये हमने साफ कर दिया है, ये अच्छे से साफ हो गया है। इसके ये सारे पॉइंट सही हैं, कार्बन था वो साफ हो गया है। अब ऐसे ही हम ये कीपैड है, कीपैड को साफ कर देते हैं। पेट्रोल से कर दो, हल्का पानी लगा के कर दो, कैसे भी इसको हम साफ कर देते हैं। तो ये हमारा कीपैड भी साफ हो गया। तो आगे देखते हैं इसमें क्या कमी है।
तो दोस्तों, ये मैं बॉडी से निकाल लेता हूँ। तो ये देखते हैं इसके जो ये वाले पॉइंट है बैटरी के, ये बैटरी के ये साफ है, ये वाला साफ है। तो कभी-कभी बैटरी का जो ये नेगेटिव और पॉजिटिव वाला पॉइंट है ये डिसोल्डर हो जाता है ये वाला, और इसको ना सोल्डरिंग कर देना चाहिए हमें कि बार-बार रिमोट ना खोलना पड़े। ये इसको हम सोल्डर कर देते हैं। और आईसी भी चेक कर लेते हैं, इसकी आईसी बिल्कुल एकदम साफ है, कोई कार्बन नहीं लगा हुआ है, डिसोल्डर नहीं हो रखा है। और आईसी के चांस बहुत कम होते हैं कि आईसी ख़राब हो जाए। ज़्यादातर होता है कि ये ड्राई सोल्डिंग हो जाता है और ये ड्राई सोल्डिंग। और कभी-कभी हम बैठे-बैठे टीवी चला दिया और टीवी चलाने के बाद ऐसे ऐसे इसको हिलाते रहते हैं और ये क्या होता है, ये यहाँ से ड्राई हो जाता है। इसको भी हम सोल्डर कर देते हैं। जैसे आपको कोई लूज लग रहा है, इसमें लूज नहीं है, और ये देख लेते हैं। और ना ही कोई ये इसका आईआर सेंसर है, ये भी टूटा हुआ नहीं है। तो दोस्तों चलो दोस्त इस अगले पॉइंट पे चलते हैं। हम इसके इसको देख लेते हैं, इसमें कहीं कार्बन तो नहीं आ रहा है। अच्छा हाँ, इसमें कार्बन है थोड़ा सा। इसको चक्कू से या रेगमाल या किसी भी चीज़ से साफ कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो ये मेरा ये साफ हो गया है, तो लगता है कि ये मेरा परफेक्ट हो गया। ज़्यादातर रिमोट में इस तरह की प्रॉब्लम आती है, ये कीपैड में कार्बन आ जाता है, ऑयल आ जाता है और कुछ डस्ट वस्ट आ जाती है जिससे रिमोट काम करना बंद कर देता है। ऐसे ही ये पीसीबी है, इसको पीसीबी को भी ऐसे ही साफ कर लेते हैं, इसमें भी डस्ट कार्बन वगैरह आ जाता है और ये अपना काम करना बंद कर देता है। ये अपने घर ही खोल के ठीक कर सकते हैं, चाकू की मदद से या पेंचकस की मदद से आप इसको खोल लेते हैं और इसके बाद एक बार इसको बंद करने के बाद फिर ट्राई करते हैं कि ये चलता है या नहीं चलता है। को ऐसे ही या इसको ऐसे लगा देते हैं।
ये अच्छे से बंद हो गया है। अब इसमें सेल डाल के चेक करते हैं। इसको चेक करने का तरीका भी अभी बताते हैं। इसका आपके पास मोबाइल तो होता ही है, मोबाइल में कैमरा है, मोबाइल का कैमरा आप ऑन करो और कैमरा इस आईआर सेंसर के सामने लाओ, तो जैसे ही हम <clears throat> इसको ये दबाएंगे, बटन दबाएंगे, इसके स्विच स्विच दबाएंगे तो ये जो आईआर सेंसर है, आईआर सेंसर से एक लाइट निकलती है, ब्लू कलर की लाइट दिखेगी आपको। जो लाइट निकल रही है तो आपका रिमोट काम कर रहा है, लाइट नहीं निकल रही है तो आपका रिमोट सही नहीं है।